नमस्का दोस्तों मेरा नाम है अबिशेक और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब का चैनल दोस्तों कल होगा 10 फर्वरी का दिन और होगा टेडी बियर डे तो राची के साब से बताऊंगा आपको कौन सा टेडी बियर आपको देना चाहिए अपने फियोंसे को या अपने प्रेमी का को या अपने प्रेमी को साधे साथ आपका कल का दिन कैसा रहने वाला है वो भी मैं आपको बताऊंगा तो पूरे वीडियो के साथ मेरे साथ बने रहेगा और वीडियो को लाइक शेयर जरूर कीजेगा और चैनल पर अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कीजेगा तो चली फिर हम बात कर लेते हैं कल के दिन की मेश राशी के अगर बात करूं तो स्वास थोड़ा नरम होता हुआ कल दिखाए देगा और प्यार के मूड में तो काफी होंगे लेकिन हो सकता है कि कल हेल्थ जो है वो उतनी ज़्यादा आपका साथ ना देख थोड़ा आलस आप कल दिखा सकते हैं अगर आप धन इसका कोई बड़ा लेंदिन करने जा रहे हैं तो थोड़ा बहुत समल कर कीजेगा नहीं तो धोके के संकेत हैं आप मिलते वे दिखाई दे रहे हैं महीं पर अगर पॉब्लिक लेशन से रेलेटेड आपका कोई कार रहे है तो वो सफ़ल होते वे कल दिखाई दे रहे है अब हम बात करने हैं कि टैडी बियर वाले दिन आपको कौन सा टैडी बियर रेना जाए है मेशाशी वाले जो होते हैं वो थोड़े से स्वाबिवाणी किसम कि होते हैं इसलिए इनको लाल सफेद, कुलाबी, नारंगी, गोल्डन और पीले रंग कारू टेड़ी हैं वो अगर आप देंगे तो काफी अच्छा रहेगा और काले रंग का कोई भी टेड़ी बियर इन्हें ना दें तो बेटर रहेगा हम बात कर लेते हैं बिर्शाब राशी की, तो बिर्शाब राशी में कारेशेट में प्रेशर बढ़ता हुआ दिखाई दे रहा है, प्रेम संबंधू में की वज़े से हो सकता है, कल आप केरियर पे उतना ध्यान ना दें, हालाकि समय आपका प्रेम के साबसे काफी मौज मस्त वाला पितेगा और अगर आप राजनीती में हैं तो राजनीती में आपकी जो प्रोग्रेस हैं काफी कल अच्छी होती भी दिखाई दे रही है, विशब राशी के अगर बात करूं तो टेड़ी बियर डे के लिए अगर बात करूं तो उची सोच रखने वाले होते हैं यह आप कर सकते हैं, वहीं अगर मितोण राशी की बात करूं तो सरकारी कार्यों में सफलता मिलते दीख रही है, कारे में उन्नती होते विए दिखाई दे रही है और अगर आप के भार टाइप वोक्क करते हैं तो हो सकता है आपको थोड़ा बहोत परशानी का सावना कलब क करना पड़ सकता है थोड़े के शाप किसम के होते हैं वितन राशी वाले और क्रेटिव होते हैं तो हरे रंग से बहुत काफी जादा उसाहित यानि एक्साइड रहते हैं काला रंग सफेद रंग लाल रंग और पिंग भी इने पसंद होता है तो किसी भी रंग में आप अपन करगराशी की बात करूं तो बिना कोशिश के लंबित मसले आपके हल होंगे टेंशन जो है वो कम होगी हाला कि कल ठकान महसूस करेंगे आप कारेच छेतर में और वेबसाइब में भी फड़ा बहुत उतार चड़ाव आपको कल देखने को मिल सकता है तो ध्यान से करिएगा जो भी आप करने जा रहे हैं करगराशी के अगर मैं बात कर लूँ टेडी वियर डे के लिए तो भाबुक प्रुवति के ये लोग अपनी यादों से जुड़ी हर वस्तों को पसंद करते हैं लेकिन इन्हें हरे और पीले कवर में लिप्टा हुआ गिफ्ट अच्छा लगत तो कल आपके येश्म में बड़ातरी होते वे कल दिखाई दे रही है विरोधी पक्ष आपके कुछ नहीं कर पाएंगे कल आपका और आपको बिपरीत स्थितियों में कल काफी अच्छे विजल्स आपको देखने को बिलेंगे और अपने काम को आप बहुत समझ के कर पाएं वहीं पार्टनर के संग कल आप अच्छा समय बिताएंगे लव लाइफ आपकी काफी अच्छी कल रहेगी अब टेडी बियर एकी बात कर लेता हूं तो इस राशी के लोगों को राजा के समार इनकी जो सोच होती है इसलिए इने गिफ्ट में सफेद, कोल्डन और पीले रं में तिला आप से उसाहित रहेंगे स्टुरेंट के लिए केरियर और एजुकेशन के लिए समय जो है वो काफी अच्छा है उनकी जो प्राने काम थे या कुछ भी चीज़े उनकी जो हक में नहीं चल रही थी वो आप उनके हक में चलेंगी वहीं विस्त जिंदिगी में सुक प्रेस किया जा सकता है तुला की अगर बात कर लूँ तो कारेश्चेतर में करनी कि करियर में कल काफी अच्छा महौल रहेगा काफी आप एक्सैटेट रहेंगे और आर्थिक दवाब होने के कारण भी आपका मन काफी अच्छा रहेगा और पूरे जोश के साथ आपने काम क करती भी दिखाई आपको देगी थोड़ा संतुलन वाले होते हैं तुला राशी वाले तो नीला रंग अथिक पसंद होता है और इसके अलावा आप सफेद और पीले रंग के टेडी वियर भी इनिंगिफ्ट कर सकते हैं ब्रश्चिक राशी को मैं बताना चाहूँगा कल के बारे में कि केरियर को लेकर थोड़े से चिंते रह सकते हैं हाला कि जो साथ में काम करते हैं करने से थोड़ा मनमटाव भी कल दिखाई दे रहा है हाला कि थोड़ा सा प्रॉफिट भी कल अपका जो है वो थोड़ा कम होता हुँआ दिखाई दे रहा है लेकिन कबराने कोई बात नहीं, जैसे से दिन आगे बढ़ेगा, शाम तक होते होते, चीज़े काफी आपके पक्ष में हो जाएंगी, प्रश्चिताशी की बात करूं, तो बहुत दिक रूप से कारे करने में बहुत से दक्ष होते हैं, परपल, ब्राउन, गरीन, लाल के टेडी बियर, खासों से अगर आप देंगे, तो काफी आपका प्यार परवान चाड़ सकता है, धनू की बात कर लेते हैं, धनू जो वेबसाइक समधान होगा, अदाम पे ते जीमिन सुकी रहेगा, कैरियर में वरिष्टों से अनुभव से लाव बिलेगा, बिजनस प्लान आप बना सकते हैं, वही अप सफेद रंग का टेडी बेर भी इने अहना कि से देख सकते हैं, मगर की बात करूं कल के बारे में तो रोजगार के अपसुर मिल सकते हैं, परसनल प्रशानियां दूर हो सकती हैं, धनलाब हो सकता है, सीनियर के दो दवाब हैं, वो भी कम हो सकते हैं। कुल्मला के दिन जो है वो कल अच्छा ही बीता हुआ दिखाई दी रहा है। स्ट्रॉंग नेचर होने की करण इन्हें ब्राउन रंग और खा की रंग पसंद होता है। लाल रंग का टेडी बेर देने की बजाए इन्हें सफेद रंग का टेडी बीयर देना ही उचित कल रहेगा। हम बात कर लेते हैं कुम बराशी की तो प्रफेशनल और परस्टनल में भेट करते हैं, कर पाएंगे आप और अपने दोनों ही लाइफ में काफी अच्छे से प्रफॉर्म कर पाएंगे, और कॉन्फिटेंस में हाला कि थोड़ी सी कमी कल दिखाई देगी, लेकिन कारेश हैली काफी अच्छी आपकी रहेगी, तोड़ा सा बीपरीट टाइम में भी आप अच्छा परफॉर्म करने में सफल रहेंगे, एक्टिव रहने से आपकी काफी परशानिया जो है, वो हलोती भी आपको दिखाई देगी, अब कुमराशी की बारे में बात कर लेते हैं कि टैटी रूप से कल जो दिन रहेगा कुमराशी वालों का वो थोड़ा सा ठीक रहेगा, और बात कर लेते हैं मीन राशी की, तो तो क्योंकि है लास्ट राशी कल की, अर्थिक विकास कल होता वा दिखाई देगा, सम्मान बढ़ता वा दिखाई देगा, और कहीं न कहीं सेक अर्मी भी आपका स्वयोग करेंगे, प्रफेशनल घटना गर्म में फसे रहेंगे, हाई प्रोफाइल लोगों के साथ पार्टी करेंगे, वहीं टेड़ी वियर डेके दिन इस राशी के जो जातक होते हैं, सुब आप से इमोशन होते हैं, कि लगवा पीला रंग इने पसंद होता ह सफेज, लाल, लग, महरून, टेड़ी वियर इने जल्दी इंप्रेस कर सकते हैं, तो दोस्तों मेरा छोटा सा प्रियास था, मैंने आपको छोटी से टिप दिये, सभी बारा राशियों को कौन-कौन से करा के टेड़ी वियर आप दे सकते हैं, तो आप उमीद करता हूं, यह वीडियो आपको पसंद आया होगा, पसंद आया है तो दोस्तों लाइक कर दीजिए, सब्सक्राइब कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, तेखने के लिए बहुत बहुत आपने बाद, नवाद.